इन दिनों दुनिया खतरनाक महामारी कोरोना से जूझ रही है। दुनिया भर के तमाम देश बढ़ते कोरोना के खतरे से मुकाबला करने में जुटे हुए हैं। देश की बात की जाए तो देश में अब तक कोरोना पीड़ितों का आंकड़ा 46,600 के पार पहुंच चुका है। 1573 लोग कोरोना से अपनी जान गंवा चुके हैं और कोरोना से रिकवर करने वालों का आंकड़ा 12,948 है। लेकिन इन सब के बीच एक और चीज़ ऐसी है जो थोड़ा सा टेंशन बढ़ा सकती है। नॉर्मली कोरोना पेशेंट में जो लक्षण पाए जाते हैं वो होते हैं सर्दी, जुकाम, बुखार, सांस लेने में तकलीफ और किसी चीज़ का टेस्ट ना आना। लेकिन हाल ही में कोरोना का एक और लक्षण सामने आया है। एक रिसर्च की माने तो इस लक्षण का असर मरीज की स्किन पर दिखाई देता है। इस रिसर्च में जितने भी कोरोना पीड़ित मरीजों की जांच की गई है उनमें से 19% मरीजों के पैर के अंगूठे सूजे हुए मिले या फिर अंगूठे या उंगलियों पर घाव या किसी प्रकार के चकत्ते बने हुए दिखाई दिए। इस नए लक्षण को covid toe नाम दिया गया है क्योंकि ये पैर के अंगूठों में देखा जा रहा है। इस लक्षण में खुजली होती है और सूजन भी दिखाई पड़ती है। रिसर्च की माने तो लगभग 12 दिनों तक इसका असर दिखाई देता है। Coronavirus के नए लक्षण के बीच अच्छी बात यह है कि covid toe के इन मरीजों में कोरोना का स्तर कम पाया गया है। पैरों के अंगूठों और उंगलियों में होने वाली सूजन और घाव में कोई दर्द भी महसूस नहीं हुआ है। covid toe के इस लक्षण के साथ कोरोना पीड़ितों में ये लक्षण भी देखा गया है कि मरीजों की सूंघने और स्वाद चखने की क्षमता में कमी देखी जा रही है। हालांकि इसको लेकर अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, कोई रिसर्च भी सामने नहीं आई है। Coronavirus की महामारी के बीच इसका एक और लक्षण सामने आना शासन प्रशासन की थोड़ी चिंता बढ़ा सकता है, लेकिन अगर जनता खुद इस ओर ध्यान दे और प्रशासन को सूचित करे या उनका सहयोग करे तो स्थिति से आसानी से निपटा जा सकता है। इसलिए अगर कोरोना का कोई भी लक्षण दिखाई दे तो तुरंत ही हेल्पलाइन नंबर या फिर अपने निकट के किसी doctor या किसी हॉस्पिटल से संपर्क करें और खुद को और दूसरों को coronavirus से सुरक्षित रखें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.